हर्याना पॉब्लिक सर्विस कमिशन ने February 2021 में HCS हर्याना सिबिल सर्विसे एग्जेकेटिव वरांज के लिए नया स्लेवर्स इंट्रडूस्ट किया है हम आज उसी स्लेवर्स को देखेंगे, देखेंगे कि क्या चेंजिस हुई है सबसे पहले जो हर्याना पॉब्लिक सर्विस कमिशन है, HCS की एग्जामिशन तीन स्टेज में कंड़क्ट करवाती है प्रिम्री एग्जाम, मेंस एग्जाम, और थर्डिस परसनालिटी टेस्ट सालाभी और प्रिम्री एग्जामिशन देखते हैं इसमें दो पेपर होंगे, पेपर वन और पेपर टू, पेपर वन में जेनरल स्टडी है और पेपर टू में सी सेट है पेपर वन का स्लेबर्स देख लेते हैं जिननरल साइंस। करिंट इवेंट नational and international हिस्रीव इंदिया एड इंदिया शूर्म्मिट्प इंडिया, इंडिया and world geography इंडिया नहीं एनेक्स है इंडियान कल्चेर, इंडियान पॉल्ट इंडियान एकुनोमी इंडियाल मेंटल इविलरिटी एंड हर्याना special में भी questions आते हैं 100 questions में ये तो minimum हमें count करके चलना ही होगा कि 10 जो questions है वो हर्याना GK से देंगे और वो 15 या 20 भी हो सकता है इसलिए हर्याना special भी काफी अच्छे से करना होगा हमें तो हर्याना में इनों ने बसके ओल इतना लिखा है कि हर्याना economy and people social economic and culture institutions and languages of हर्याना अभी ये details में कुछ इस तरह से लिखते हैं कि question on general science will cover will cover general appreciations and understanding of science including matter of everyday observation and experience as may be expected of all educated person who has not met a special study of any particular scientific discipline स्लेवर्स में तो इन्हों ने ये कहाँ ठीक है लेकिन basic ही general science पूछे जाते हैं इसमें ये science and technology नहीं पूछा जाता है UPSC की तरह तो हमें focus करना है general science पर जो कि lucent वेगरा में दिया हुआ याने कि class 9-10 वाली जो physics chemistry और biology है उस पर focus करना है अब देखते हैं next C-set paper 2 जिसे civil service aptitude test C-set हम लोग कहते हैं जो union public service commission का slaver से उसी को इन्हों ने उतार दिया है comprehension, interpersonal skill, including communication skill, logical reasoning and analytical ability decision making, general mental ability और general mental ability का मतलब है maths और reasoning से related ये questions पूछेंगे और वो class 10th level तक होंगे अब हम देखते हैं salve for the main written examination इस बार syllabus में थोड़ा सा change किया गया है चार papers है जो कि हमने notification वाले वीडियो में देखे थे number first है paper 1 जिसमें English and English essay है ये hundred marks के questions सुंगे और English में ये लोग पूछते क्या है ये हम देख लेते हैं प्रेसी राइटिंग, comprehension of given passes, essay essay इसमें 30 marks के होते हैं, हिंदी में भी 30 marks से होते हैं देखेंगे, uses and vocabularies and general grammar composition कुछ essay के topics रहेंगे 4 या 5 उसमें से एक topic को चूच करके हमें लिखना होता है, हिंदी देखते हैं हिंदी में भी उसी तरह से हैं सबसे पहला question होता है, English में एक passage दिया रहता है, उसको हमें हिंदी में translation करना है यानि कि translation जो है, English passes into Hindi, यानि हिंदी में करना है second question होता है, later, pressy writing, मतलब सार लिखना होता है question third है, explain करना होता है, व्याख्या करना होता है, पेसे इसको, या तो वो कहानी फॉर में देदेंगे या कवीता फॉर में देदेंगे, और चौथा topic है composition, मतलब यह व्याकनार से related है, और fifth जो है essay, चार या पांस topic दिये रहेंगे, उस एक topic पर हमें अपना essay लिखना होता है, यह 30 marks का होता है, हिंदी वाले paper में हम लोग, आप देख सकते हैं कि किस तरह के question previous पूछे गए हैं, और किस तरह से हमें approach करना होगा, अब हम देखते हैं general study, यानि कि paper third, major changing यहाँ पर यह हुआ है, कि इस बार जो general study paper को 200 marks दिये गये हैं, इससे पहले 100 marks का ही होता था, लेकिन इस बार जो examination होगी, वो 200 marks की होगी, और एक ही paper होगा, तीन घंटे का, लेकिन इसमें part करके दिया ह है, part 1, part 1 में कर रहा है कि history of modern India and Indian culture, second में geography of India, third में Indian polity, 4 में यह कर रहा, current national issue and topic of social relevance, और part 2 में India and world, India and world में जैसे यह कर रहा, this part is intended to test candidate ordinance of India's relations with the world in various spheres, such as the following, foreign of your external security related matter, nuclear policy, Indian abode, यानि कि diosphora, इसमें mainly इसका international जो relations है, उसमें focus है, इंडिया and world में, और यह जो इंडिया and world है उपर, यह geography से related है, यहाँ वाला जो proportion है, यह geography of India से, यह geography of India से related है, इसमें देरा Indian economy, international affairs and institutions, डी में development in the field of science and technology, यहाँ पर मेंस में जो questions होंगे, वो science and technology से होंगे, pure science से यहाँ भी नहीं होंगे, लेकिन जो primary examination है, वहाँ पर pure science होगा, वो science and technology पर काफी कम focus करते हैं, यह धियान देना होगा, और पांचवाई इसमें है, statistical analysis, graph and diagram, एक questions, diagram से आता है, previous year के question paper से देखकर हम समझ सकते हैं, और paper 4 इसका होगा, optional paper, 29 subjects में से, कोई एक subject हमको choose करना है, और यह जो इस बार होगा, यह 200 marks का होगा, पहले क्या होता था कि, दो papers होते थे, 150 marks, 150 marks, यानि कि 300 marks के होते थे, दो paper, लेकिन इस बार एक ही paper choose करना है, हमने notification वाले वीडियो में भी देखे हैं, और इसका marks होगा 200, तो total होगा, 600 marks के means examination, paper 1, यानि कि English, 100 marks, paper 2, Hindi, यानि कि 100 marks, और general study, paper 3, that means 200 marks, और optional paper, कोई एक choose करना है, वो 200 marks की, तो total होगे हैं अपने 600 marks, optional का एक एक करके मैं video बना दूँगा, कि यह यह optional subject में है, तो कुछ इस तरह से optional subject हैं, आप देख सकते हैं, मैं scroll कर दे रहा हूँ, जैसे animal husbandry and veterinary science का part 1 करके देगा, और part 2 करके देगा, previous year के questions paper मैं geography history का डाल रहा हूँ इस पे, तो आप देख सकते हैं, वो videos, कि किस तरह के questions पुछे गए हैं, geography में और history में, और भी जो questions paper होंगे, मैं उसको डाल दिया करूँगा इस पे, इन्होंने बस यही किये हैं, कि यह जितने सारे slaves आप देख रहे हैं, यह और कुछ नहीं, इन्होंने कुछ नहीं किया है, बस क्या किया है, कि Union Public Service Commission का slaves इन्होंने उठाया है, और उसी को to the word लिख दिया है, मतलब कि copy कर दिया है इन्होंने, हर एक paper का, वहाँ पर paper 1 और paper 2 के before में लिखा रहता है, यहाँ पर इन्होंने part 1 और part 2 करके लिख दिया है, बस यहीं फर्ख है और कुछ नहीं फर्ख है, और सारे के सारे जो pattern है, मतलब question वहीं, यह slaves वहीं से उतार दिया है, so, इस वीडियो को यहीं पर हम लोग खत्म करते हैं, I hope you enjoyed